इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं function. Function एक ऐसा टॉपिक है जो कि काफ़ी सारे स्टूडेंट को बहुत कंफ्यूजिंग करता है, क्योंकि रियल यूज आप लोग इसका समझ नहीं पाते हैं। अगर आप बुक से पढ़ते हैं तो आपको लगता है कि एक सिंपल सा जैसे क्यूब का प्रोग्राम है उसको ज़बरदस्ती इतना बड़ा कर दिया, या फिर समीशन या ऐड का प्रोग्राम है जो कि सिंपली हो सकता था उसे और बड़ा कर दिया गया है। ठीक है, तो Functions को समझने के लिए आपको programming करते रहना चाहिए और थोड़ा डेप्थ में चीज़ों को देख के वो होना चाहिए। पर मैं यहाँ पे आपको और सिंपल वे में बता दूंगा कि function का यूज क्या होता है और Functions क्या है, एग्जैक्टली function क्या है। तो सिंपली आप पहले अगर देखें Functions की डेफिनेशन, तो function कुछ नहीं, एक छोटे से प्रोग्राम को आप function कह सकते हैं जो कि एक स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करता है। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ा आपको और गहराई से मतलब कि क्या-क्या चीजें हैं function से रिलेटेड वो मैं आपको बताता हूँ कि Functions दो टाइप के होते हैं। एक function होता है जो कि पहले से बनाया बना हुआ होता है, ठीक है, जो कि आपके कंपाइलर के अंदर, ठीक है, कंपाइलर के अंदर आपकी हेडर फाइल में होता है। ठीक, तो ये जो function होते हैं, अगर आपको मैं एग्जांपल दिखाऊं तो प्रिंट एफ, स्कैन एफ एक function है, गेट पुट हमने देखा, गेट देखा, फिर आप मैथ्स डॉट एच में देखेंगे sine cos tan cosec sec cos ये सब है, फिर पावर function देखेंगे, फिर एक्सपोनेंशियल है, लॉग है, फिर आप जैसे ग्राफिक डॉट एच यूज करेंगे तो ग्राफिक में भी बहुत सारे ऐसे Functions हैं। ठीक है, तो यहाँ पे Functions की डेफिनेशन कंपाइलर के अंदर पहले से लिख दी गई है, उसका बस आप यूज कर रहे हैं बार बार। तो Functions इसलिए बनाए गए हैं कि कुछ लाइन ऑफ कोड बहुत बार यूज होते थे प्रोग्रामर्स में, मतलब प्रोग्रामर के कोड में, तो उसको रीयूजेबिलिटी मतलब बार बार उसे लिखना ना पड़े, ठीक है, इसलिए Functions बनाए जाते हैं कि हमें बार बार वो लाइन ऑफ कोड लिखना ना पड़े। ठीक, तो यहाँ पे अगर आपको मैं एग्जांपल दूं, ये देखिए आप, तो मैंने यहाँ पे एक पावर function बनाया है। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे आप, जैसे आपकी बुकों में लिखा हर जगह function बनाया होता है, कहीं क्यूब का, कहीं एडिशन का, कहीं कुछ का, बट वो लोग क्या करते हैं, बस एक ही कॉल करके आपको दिखाते हैं। ठीक है, तो मेन function का यूज क्या है, रीयूजेबिलिटी। आप यहाँ पे आप देखेंगे पावर क्या होता है, पावर एम एन मैंने लिया तो पहले फाइव लिया फिर फिफ्टीन, तो ये आ गई वैल्यू। ठीक, इस हिसाब से आप देखेंगे फिर दूसरी वैल्यू है टू और टेन जा रहा है, टू टेन जा रहा है तो फिर वैल्यू आ रही है, फिर थ्री फोर्टी थ्री हो जा रहा है सेवन थ्री से, फिर ये, तो एक ही कोड कितने बार यहाँ पे आप देख रहे होंगे काम कर रहा है। अब देखिए प्रिंट एफ जो function लिख दिया गया है, ये जो आप प्रिंट एफ बार बार यूज कर रहे हैं, ये कितने सारे कोडर्स इसका यूज कर रहे होंगे, जो कि पहले बिगनर्स होंगे, फिर क्यों, मतलब इस तरह से इसका यूज, मतलब function का यूज होता है रीयूजेबिलिटी के लिए। ठीक है, अब आते हैं दूसरे Functions होते हैं, मतलब रीयूजेबिलिटी तो आप समझ गए, मेन function का पर्पस यही था रीयूजेबिलिटी। अब आप देखेंगे यूजर डिफाइंड function, जैसे कि मान लीजिए आप एक प्रोग्राम बना रहे हैं, ठीक है, मतलब एक प्रोजेक्ट में आप हैं और आपको कोई टास्क दिया है, जैसे कि मान लीजिए कि बार बार आप परसेंट कैलकुलेट करना है आपको स्टूडेंट्स के, ठीक, तो आप क्या हर बार मतलब एक ही चीज को बार बार सम करेंगे, ये मतलब फिर प्लस करेंगे फिर डिवाइड करेंगे, तो इससे अच्छा है कि आप पांचों के पांच मार्क्स एक function के थ्रू उसको सेंड कर दीजिए और परसेंट कैलकुलेटर अपने आप ही करके मतलब function जो है कैलकुलेट करके दे देगा।
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है पहले क्या होता है कि हम पहले डिक्लेयर करते हैं Functions को, वो कंपाइलर टू कंपाइलर वेरी करता है, डिक्लेयर करने की जरूरत है कि नहीं आपकी बुक में जैसा हो, ठीक है। तीन चीज होती है function में, डिक्लेरेशन, डेफिनेशन और कॉलिंग। फिर हम इसे डिफाइन करते हैं, आप इसे ऊपर डिफाइन कर सकते हैं या फिर नीचे यहाँ पे प्रोग्राम के नीचे भी डिफाइन कर सकते हैं, ठीक। फिर डिफाइन किया आपने जो भी आपका function है जिस हिसाब से, और फिर उसे कॉल करते हैं जब जब उसकी जरूरत हो आपको, जितने बार आपको उसकी जरूरत हो उतने बार आप उसे कॉल करते हैं। तो यहाँ पे सिंपल प्रोग्राम मैं आप लोगों को लेके समझा रहा हूँ पावर function का, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, टू की पावर टेन जो कि वन ज़ीरो टू फोर है वो वैल्यू को चेक कर रहे हैं। तो हमने पहले बेस एंटर कराया, फिर एक्सपोनेंट लिया, फिर फॉर लूप लगा के उसको उतने टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहे हैं सिंपली और शो कर रहे हैं पावर। ये था सिंपल प्रोग्राम। अब यही प्रोग्राम अगर मेरे को पाँच छः बार पावर निकालनी है तो ये देखिए यहाँ पे एक पहले से प्री डिफाइंड function पावर होता है पी डब्ल्यू, ठीक है, पी ओ डब्ल्यू, और उसके थ्रू भी हम इसे कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे दो वैल्यू है, टू गया फिर टेन गया और सिंपली पावर function के अंदर आ गया। एम परसेंट लगाई, वैसे तो ये मैथ्स डॉट में है पर ये ऐसे ही चल गया, तो मैंने भी इसे ऐसे ही चला दिया आप लोगों को दिखाने के लिए कि हाँ कुछ हेडर फाइल में कुछ function दो, मतलब कुछ function होते हैं जो दो दो हेडर फाइल में भी डिफाइंड होते हैं। अब देखिए एम परसेंट एफ लगाया क्योंकि इसका रिटर्न टाइप जो है, ये टॉपिक अभी हम बाद में देखेंगे। एम परसेंट डी लगाने पे ये function नहीं चलेगा, जीरो आ जाएगा। इसका रिटर्न टाइप जो होता है, जैसे यहाँ पे आप देख रहे होंगे इंट लिखा है, तो इसका रिटर्न टाइप भी फ्लोटिंग टाइप का है, तो इसकी डेफिनेशन अलग तरह से लिखी है। बट अब यहाँ पे देखिए जो function मैंने बनाया है, अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सिंपल इस इस प्रोग्राम को बहुत अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। हमने एक वैल्यू ली M N number, base number लिया, एक्सपोनेंट लिया। यहाँ से हमने क्या किया, function को कॉल किया है। function की कॉलिंग हुई, function कॉल होते ही सीधे यहाँ जंप करेगा, ठीक है। यहाँ पे एम एन की वैल्यू ए और बी में आ जाएगी, ठीक है। इसको कॉल बाय वैल्यू भी बोलते हैं। अब देखिए इंट आई लिया है और पावर इक्वल टू वन लिया है, फिर फॉर लूप लगाया, सेम वही आई इक्वल टू यहाँ तक चलाया बी तक और पावर इंटू ए कर दिया है। और प्रिंट में हमने क्या कर दिया है, एम परसेंट डी और पावर की वैल्यू आ गई सिक्सटी फोर, फोर थ्री। ये हो गया एक हमने function की डेफिनेशन दी है, यहां से function को कॉल किया है, ठीक है। अब देखिए, अब मैं जो चीज आप लोगों को बता रहा हूं, बुकों में आपको ये सिंपल इतना प्रोग्राम आपको देखने को मिलेगा। फिर आप सोचते हैं कि ये इतना फालतू का प्रोग्राम क्यों किया गया है, इसको सिंपली ऐसे भी तो किया जा सकता था या फिर ऐसे किया जा सकता था, सिंपली ज़्यादा कोड क्यों लिखा गया है। तो मेन चीज़ थी रीयूजेबिलिटी। आप एक कोड को लिख के बार बार उसे कॉल करते रहिए, ठीक है। आपको जितने बार कॉल करना है, दस, बीस, सौ, दो सौ, तीन सौ, मतलब जितने बार भी करना है आप इस तरह से कॉल कर सकते हैं उसे बार बार, इसलिए Functions बनाए गए हैं, ठीक है। तो ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट function पहले से जो कि बार बार यूज होने हैं, तो हमने उसे हेडर फाइल में रख लिया। और जो डिपेंड करता है कि आप जिस टाइप का भी प्रोजेक्ट लेके चल रहे हैं और उसमें बार बार यूज होना है, वो यूजर यूजर के ऊपर होता है कि उसे कौन कौन से और Functions ऐड करने हैं प्रोग्राम में, प्रोजेक्ट में, ठीक है।
तो ये चीज़ है function. और अब हम आगे देखेंगे call by value, call by reference. और मैं देख रहा हूँ कि आपने मेरा पहला कोर्स तो देखा है, इसे कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, तो फिर मैं अभी java का भी कोर्स बनाने की सोच रहा हूँ, तो मैं इसको 10 वीडियो पे ही रोकता हूँ, ठीक है। तो डेटा स्ट्रक्चर फिर हम बाद में यूज़ करेंगे। इसमें बहुत सारे टॉपिक छूट गए हैं ऐसे तो देखें आप, अगर function हो गया, पॉइंटर हो गया, स्ट्रिंग हो गया, ऐसे ही मतलब सी के ही बहुत सारे टॉपिक छूट गए मेनली। तो आप लोग अगर चाहते हैं कि मैं ये सब कोर्स बनाऊं तो प्लीज़ इसको बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी देखिए, रेट कीजिए, जो भी आपके डाउट है तो कमेंट करके पूछते रहिए, ठीक है। तो 100 तक आप इसे रेट कीजिए और जो भी आप लोगों की रिक्वेस्ट आएगी उस हिसाब से फिर मैं ये कोर्स आगे लेके चलूँगा, ठीक है। तो मैं इस कोर्स को तो शायद अभी रोक दूँ या एक वीडियो और डाल देता हूँ। अब मैं java पे जल्दी से जंप करता हूँ, फिर एंड्रॉयड का कोर्स लेके आता हूँ, ठीक है। तो चलिए, और हो सके तो कंट्रीब्यूट कीजिए unacademy पे कि हम और अच्छे अच्छे कोर्स लेके आएँ आप लोगों के लिए।